नमस्कार, kashish news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। nitish kumar की महागठबंधन वाली सरकार बन गई है। जी हां, उन्होंने शपथ लिया है और सरकार बनने के बाद अब चर्चा यह है कि मंत्रिमंडल का एक्सपेंशन कब होगा। सीएम nitish kumar ने जवाब भी दिया और कहा कि 15 अगस्त के बाद कभी भी वो मंत्रिमंडल का विस्तार करेंगे। हालांकि इसके पीछे की जो पर्दे के पीछे की कवायदें हैं वो चल रही हैं। दरअसल मंत्रिमंडल विस्तार में किसे क्या मिलेगा विभाग, इसकी भी चर्चा की जा रही है और खास करके लगभग ये तय हो चुका है कि किसे कौन सा विभाग मिलेगा और नाम भी लगभग लगभग तय हो चुके हैं। rjd कोटे की बात हमने बताई थी और अब JDU कोटे की बात करें अगर, तो JDU कोटे से कौन-कौन मंत्री बन सकता है हम आपको ये बताने जा रहे हैं। जी हाँ, JDU कोटे से सबसे पहला नाम उपेंद्र कुशवाहा का है। जी हाँ, उपेंद्र कुशवाहा जो पार्टी के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष भी हैं और बड़े नेताओं में शुमार हैं। अगर पार्टी की बात करें तो उन चंद बड़े नेताओं में शुमार हैं उपेंद्र कुशवाहा। जो अगर ऊपर की पात की बात करें तो उपेंद्र कुशवाहा का मंत्री बनना तय माना जा रहा है इस बार मंत्रिमंडल के विस्तार में। दरअसल उपेंद्र कुशवाहा पिछले ही दिनों शामिल हुए थे, JDU में शामिल हुए थे, उसके बाद उन्हें बड़ा पद भी दिया गया था और अब इस बार उन्हें मंत्री पद से नवाजा जा सकता है, ये खबरें हैं। फिलहाल वो एमएलसी हैं पार्टी की ओर से। उसके अलावा जो पुराने कई सारे नाम हैं जो लगातार मंत्री पद को सुशोभित करते रहे हैं, वो नाम भी इस लिस्ट में शामिल हैं। विजेंद्र प्रसाद यादव जो पार्टी के कद्दावर नेता हैं, पार्टी के सबसे पुराने नेताओं में से एक हैं, तो विजेंद्र प्रसाद यादव का मंत्री बनना तय है, ये माना जा रहा है। उसके अलावा विजय कुमार चौधरी जो वर्तमान में शिक्षा मंत्री थे, तो उन्हें और संसदीय कार्य का भी जिम्मा वो संभाल रहे थे, तो विजय कुमार चौधरी फिर से एक बार मंत्री बनेंगे, ये भी तय माना जा रहा है। उसके अलावा संजय झा जो nitish kumar के खासम खास रहे हैं और जल संसाधन मंत्री थे पिछली सरकार में, तो संजय झा एक बार फिर से मंत्री पद संभालेंगे। आपको वो तमाम नाम बता रहे हैं हम JDU कोटे से जो मंत्री बन सकते हैं। दरअसल ये संभावित कोटा आपको बता रहे हैं और ये खबर जो है इस पर पुष्टि लगेगी जब 15 तारीख के बाद, यानी 16 अगस्त या 17 अगस्त को मंत्रिमंडल का विस्तार किया जा सकता है, जैसा कि nitish kumar ने बताया, बताया भी है। तो ऐसे में कौन-कौन से वो नाम हैं हम आपको बता रहे हैं और ये जो सूची तैयार हो चुकी है और अब ये शपथ जो चेहरे हैं शपथ लेते नजर आएंगे नए मंत्रिमंडल में। संजय झा की बात अगर बात करें, उसके बाद अशोक चौधरी हैं, अशोक चौधरी भी मंत्री रहे हैं पिछली सरकार में। तो JDU में लगभग लगभग वही नाम तय हैं जो लगभग जो पिछली सरकार में शामिल थे जो मंत्री के तौर पर, तो JDU में वही चेहरे देखने को फिर से मिलेंगे। अशोक चौधरी हैं, उसका श्रवण कुमार हैं, कार्यभार देख रहे थे, तो वो शामिल होंगे। उसके अलावा जमा खां, जमा खां फिर से मंत्री बनाए जाएंगे, जो लिस्ट में नाम है, जो बताया जा रहा है। JDU कोटे से की बात कर रहे हैं हम। जयंत राज को फिर से मौका दिया जाएगा मंत्रिमंडल में, ये बताया जा रहा है। ये जो लिस्ट है, हम आपको ये संभावित सूची बता रहे हैं, वो नाम बता रहे हैं तमाम कि कौन-कौन से लोग मंत्री बन सकते हैं। तो ये JDU कोटे की बात हो रही है। उसके अलावा अगर JDU कोटे से बात करें तो सुनील कुमार, जो पूर्व आईपीएस अधिकारी हैं और अभी मंत्री थे पिछली सरकार में, उन्हें फिर से एक बार मंत्री बनाया जा सकता है। उसके अलावा लेसी सिंह का भी नाम इस सूची में शामिल है कि लेसी सिंह फिर से एक बार मंत्री बनेंगी। तो ये तमाम वो नाम आपको बता रहे थे। एक बार हम जल, जल्दी जल्दी में बता दें कि कौन-कौन से वो नाम हैं। विजेंद्र प्रसाद यादव हैं, उपेंद्र कुशवाहा, विजय कुमार चौधरी, संजय झा, अशोक, अशोक चौधरी, श्रवण कुमार, लेसी सिंह, सुनील कुमार, जयंत राज और जमा खान। तो ये वो नाम हैं जो JDU कोटे से मंत्री बनाए जा सकते हैं नई सरकार में, महागठबंधन की सरकार में, जो नए तेवर और कलेवर के साथ फिर से उतरी है। बने रहिए kashish news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।